हे गाइस, तो स्वागत है आपका Captain B2 के चैनल में, जहां आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि क्यों batman जस्टिस लीग का बॉस है और क्यों ऐसा कहा जाता है कि अगर उसे प्रिपरेशन टाइम दे दिया तो वो किसी की भी वाट लगा सकता है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि आपको ऐसे ही ऑसम कंटेंट्स रेगुलर बेसिस पे मिलते रहेंगे। तो गाइस, आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं batman के contingency plan को लेकर, जो कि उसने जस्टिस लीग के लिए बनाया है। बट अफसोस, ये चीज हमें कॉमिक्स के अंदर सिर्फ एक ही कॉमिक के अंदर सीमित नहीं दिखाया गया है, अलग-अलग कॉमिक्स में अलग-अलग तरीके से दिखाया गया है। लेकिन आज के इस वीडियो के लिए हम लोग tower of Babel comic line में जो बताया गया contingency plan है उसे कंसीडर करेंगे। इसको अडेप्ट करके डीसी वालों ने एक एनिमेटेड मूवी भी निकाला था जिसका टाइटल था जस्टिस लीग डूम। तो चलिए बिना किसी स्पॉन्सर और इंट्रो के वीडियो शुरू करते हैं। शुरुआत करते हैं प्लास्टिक मैन से। अब जिनको नहीं मालूम कि प्लास्टिक मैन कौन है उन्हें मैं बता दूं कि ये मिस्टर फंटास्टिक के जैसा है, जो कि फंटास्टिक फोर से बिलोंग करते हैं, जो कि रबड़ के जैसे हैं और कितना भी इलास्टिक होके स्ट्रेच हो सकते हैं। तो जिस तरह डॉक्टर डूम ने मिस्टर फंटास्टिक को इस लेवल तक फ्रीज कर दिया था कि वो हिल भी नहीं पा रहे थे, उसी तरह batman का भी प्लान था कि प्लास्टिक मैन को इस लेवल तक फ्रीज कर दो कि वो हिल डुल भी ना पाए और उसके बाद से उसे तोड़ दो, और ऐसा ही किया जाता है इस कॉमिक के अंदर। लेकिन भला हो फ्लैश का कि वो टाइम में आ जाता है और हर एक पीस को जोड़ देता है, जिसके बाद से उसे फिर से जिंदा कर दिया जाता है। अब बात करें हम मार्शियन मैन हंटर की, जो कि इतना कैपेबल है कि सुपरमैन तक को टक्कर दे दे। उसके लिए उन्होंने एक नैनाइट मिसाइल बनाया था जिससे नैनोबॉट्स निकलते हैं, जिसके अंदर मैग्नीशियम रहता है। और हम सभी जानते हैं केमिस्ट्री क्लास करने के बाद से कि अगर मैग्नीशियम ऑक्सीजन के संपर्क में आता है तो वो जलने लगता है, जिसके वजह से मार्शियन मैन हंटर भी जलने लगेगा, क्योंकि वो नैनोबॉट मार्शियन मैन हंटर की स्किन में जाके चिपक से जाते थे, जिसके वजह से ऐसा लग रहा था जैसे वो जल ही रहा हो। और आग मार्शियन मैन हंटर की कमजोरी है। अगर हम बात करें अपने जल परा यानी कि एक्वामैन की, तो उसके लिए गैसियस फॉर्मूला था जिसे सूंघने के बाद से वो हाइड्रोफोबिक यानी कि पानी का डर उसके अंदर आ जाता। इसके वजह से हम जो कहते हैं ना कुत्ते की मौत वाली बात, वो उसके साथ हो जाती, क्योंकि उसके बाद से वो डिहाइड्रेशन से मर जाता अगर उसका एंटीडोट टाइम पे ना दिया जाए। के बाद अगर हम बात करें ग्रीन लैंटर्न की, तो ग्रीन लैंटर्न एक ऐसा कैरेक्टर है जो कि अपने अंगूठे की मदद से कुछ भी बना सकता है अपने इमेजिनेशन की मदद से। लेकिन क्या हो कि अगर वो इमेजिन ही ना कर पाए, क्या हो कि अगर उसे अंधा बना दिया जाए, जिसके बाद से वो किस चीज़ का सामना कर रहा है और उस चीज़ से डील करने के लिए उसे क्या-क्या कंस्ट्रक्ट बनाने पड़ेंगे वो सोच ही नहीं पाएगा। एंड यही था batman का प्लान ग्रीन लैंटर्न को लेके कि उसे अंधा बना दो, आंखें निकाल के नहीं बल्कि हिप्नोटाइज करके। अब बात करें वंडर वुमन की, जो कि जस्टिस लीग के अंदर महिला सशक्तिकरण का प्राइम एग्जाम्पल है। उसके लिए batman ने दो नैनोबॉट्स बनाए थे जिसके अंदर वर्चुअल रियलिटी इम्प्लांटेड है, जो कि वंडर वुमन के कानों के थ्रू उसके दिमाग पे जाते और उसके दिमाग को ये फीड करते हैं कि वो किसी ना किसी दुश्मन से लड़ रही होती है, जो कि एक नेवर एंडिंग लूप होता है और वो लड़ते लड़ते ही मर जाती कि वो एक वॉरियर है और जंग को बीच में छोड़ना उसकी फितरत नहीं है। जो चीज़ वंडर वुमन की खासियत थी वही यहाँ पर इसकी वीकनेस की भी कारण बन जाती है। अब बात करें फास्टेस्ट मैन अलाइव यानी कि फ्लैश, जिसे कोई भी चीज़ छू भी नहीं सकता है, उसके लिए एक स्पेशल वाइब्रेटिंग बुलेट बनाई गई थी, जिसे चाहे तो वो डॉज कर सकता है, लेकिन जानते हैं ना, जिसके पास पावर होता है, उसके पास एक घमंड का लेवल भी होता है। जैसे कि कोई भी चीज़ उसे टच नहीं कर सकती, क्योंकि कोई भी बुलेट उसे पास करेगी तो वो उसे फेस कर देगा मतलब कि उसे अपने थ्रू पास होने दे सकता है। और वही चीज़ अगर वो इस बुलेट के साथ करता है तो ये उसके स्पाइनल कॉलम में जाके चिपक जाएगी, जिसके बाद से ये उसे लगातार दोहरे देगी। वो भी ऐसे वैसे स्पीड में नहीं, बल्कि लाइट स्पीड में। अब इसके बाद आता है सुपरमैन, जिसके लिए उसने वही क्रिप्टोनाइट ही रखा हुआ था, लेकिन आमतौर पे आप लोग सोच रहे होंगे कि ग्रीन क्रिप्टोनाइट, लेकिन इस कॉमिक के अंदर उसने उस क्रिप्टोनाइट के ऊपर इतने ज़्यादा एक्सपेरिमेंट किए थे कि वो इतना ज़्यादा हार्मफुल हो गया था कि वो सुपरमैन को इतना मजबूर कर दे कि वो खुद की ही जान लेने लग जाए। इनफैक्ट जब उसे उसके सामने लाया जाता है तो उसकी स्किन तक गायब हो जाने लगती है और हमें उसके मसल्स दिख रहे होते हैं। अब आप समझ ही गए होंगे कि वो किस लेवल तक चलाया गया था। अब ऐसा नहीं है कि batman बॉस है और उसने सबकी वीकनेस और सबकी कमजोरियां निकाल रखी है तो उसके लिए भी कोई contingency plan नहीं है। उसने खुद के लिए भी एक contingency plan बनाया हुआ रहता है और वो रहता है जस्टिस लीग। तो गाइज आज के लिए बस इतना ही। I hope कि आपको इस वीडियो के थ्रू जरूर कोई नई इन्फॉर्मेशन पता चली हो। अगर मिला हो तो हमें कमेंट सेक्शन के जरिए बताएं और नहीं मिला हो तो भी आप हमें कमेंट सेक्शन के जरिए बता सकते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करें, ख़राब लगा हो तो डिसलाइक करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दे और अगर आप पुराने हैं तो प्लीज़ चेक कि आपने बेल आइकन दबाया है या नहीं, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपको जाए। बाकी हमारे चैनल का एक छोटा सा मोटो है, लोगों की मदद करें, अपना ख्याल रखें एंड कीप मूविंग फॉरवर्ड का रट लगाकर आगे बढ़ते रहें। Thank you for watching this video, stay tuned.